हेलो गाईज तो कैसे हैं आप लोग आईप आप सब बहुत बढ़ी जाओंगे एरपेंस आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में भाईओं आज मैं आपको इस वीडियो में BGMI के अर्जेंट नोटिस के बारे में बताने बाला हूँ और मैं आपको इस वीडियो में न भाईयों इन लीक्स का केड़ेट मेरतमीज अब आईटी को जाता है तो आप उनका भी चैनल चेक आउट कर लेना तो बाईयों बिदाउट बेस्टिंग अनी टाइम चलिए अब हम शुरू करते हैं तो चलिए मैं आपको सबसे पहले निव इवेंट सॉप के बारे में बता देता हूँ भाईयों आप लोग देख सकते हैं आज पबजी मुवाल के अंदर निव इवेंट सॉप एड़ हो चुकी है जिसके अंदर आपको एक टाइम लिम्टेड एमोट मिल रहा है और आपको इसके अंदर कुछ डिरे से भी मिल रही है आपको इसके अंदर टाइम लिम्टेड आइटम मिलने बाले है आईयों आप लोग देख सकते हैं आपको PUBG Mobile के अंदर एक new feature देखने को मिल जाता है जिसकी मदद से आप लोग Genie के अंदर convert हो सकते हैं आईयों आपको फिलाल ये बाले item PUBG Mobile के अंदर देखने को मिल रहे हैं लेकिन बहुत ही जल्द ये बाले item हमारे BGMI के अंदर भी add होने बाले हैं आप लोग देख सकते हैं आपको ये जो Genie मिलता है आप लोग इसकी मदद से Classic Mode के अंदर और अपनी lobby के अंदर Genie में convert हो सकते हैं चलिए मैं आपको lobby के अंदर Genie में convert होके दिखा देता हूँ भाईों आप लोग देख सकते हैं आप लोग जैसे ही remote वाले section में जाएंगे तो आपको यहाँ पे Genie में convert होने का option देखने को मिल जाएगा आप लोग इस छड़ी की मदद से बड़ी आसानी से Genie में convert हो सकते हैं आप लोग इस feature का huge classic match के अंदर भी कर सकते हैं भाईों फिलाल यह बाला feature हमारे BGMI के अंदर तो add नहीं है लेकिन आपको PUBG मुआल के अंदर यह बाला feature देखने को मिल जाएगा लेकिन हो सकता है कि कुछ टाइम के बाद हमारे BGMI के अंदर भी इस feature को add कर दिया जाए तो भाईों आप लोग हमें comment box में जरूर बताना कि आपको यह जीनी में convert होने वाला feature कैसा लगा तो चलिए हम मैं आपको BGMI के urgent notice के बारे में बता देता हूँ भाईों 30 तारिक को BGMI ने अपनी official site पे एक notice public किया था जिसमें Redmi K50i users की problem को दूर करने के बारे में बताया है भाईों जो बंदे Redmi K50i device को use करते हैं उन लोगों को BGMI के अंदर बहुत जादा problem हो रही थी जब वो लोग किसी भी odd drop बाली जगा पे या event बाली जगा पे उतरते थे तो उनका बहुत जादा game render होता था तो इस notice के अंदर BGMI ने उसी problem को solve करने के बारे में बताया है चलिए मैं आपको इस notice के बारे में sort में बता देता हूँ भाई अगर आप लोगों ने अपने Redmi K50i को update नहीं किया है तो आप लोगों से अपने latest version में update कर लीजिए और अगर आपने अपने Redmi K50i device को latest version में update कर लीआ है फिर भी आपके में ये बाली problem हो रही है तो आप लोग अपने BGMI को uninstall मार के दुबारा install कर लीजिए जिससे आपकी rendering की problem 100% solve हो जाएगी तो भाई ओ यही था BGMI cardient notice Redmi K50i users के लिए अगर आपको अभी भी कोई भी doubt है तो आप लोग हम से comment box में पूछ सकते हैं तो चलिए हम मैं आपको next premium crate के leaks दिखा देता हूँ भाईयों आपको next premium crate के अंदर एक upgradable AWM की skin देखने को मिलने बाली है आपको इन तीनों AWM की skin में से कोई एक AWM की skin next premium crate के अंदर देखने को मिल जाएगी भाईयों यह बाली premium crate PUBG mobile के अंदर आने बाली है हमारे BGMI के अंदर हमें इसा की तरह कोई गटिया premium crate ही आएगी आपको BGMI के अंदर तो upgradable gun बिलकुल भी देखने को नहीं मिलेगी की skin 100% देखने को मिल जाएगी भाईयों अगर आपके पास 120 premium crate है तो आप लोग उने बचा के रखिये क्योंकि आपको PUBG mobile के अंदर 120 premium crate में guaranteed में AWM की skin मिल जाएगी तो चलिए हम मैं आपको mummy X suit के leaks दिखा देता हूँ और मैं आपको ये भी बताने बाला हूँ कि आपको mummy X suit कहां पे देखने को मिलने बाला है क्योंकि भाईयों आपको YouTube पे बहुत से लोग बेपकूब बना रहे हैं कि आपको mummy X suit BGMI and PUBG के अंदर 3.2 के update में देखने को मिल जाएगा 3.3 के update में देखने को मिल जाएगा भाईयों आप लोग इस वीडियो में बने रहे हैं मैं आगे आपको बताऊंगा कि आपको ये बाला X suit कहां पे देखने को मिलने बाला है क्योंकि भाईयों मैं आपको अपने चैनल पर हमेंसा real information provide कराता हूँ मैं आपको कभी भी भी उसके लालच में कोई भी fake information provide नहीं कराता हूँ भाईयों आप लोग देख सकते हैं आपको ये बाला mummy X suit बहुत जादा खतरनाक देखने को मिल जाता है और आप लोग इसकी spin को भी देख सकते हैं आपको इसके अंदर कुछ अलग तरीके की spin देखने को मिल जाती है तो चलिए हम सबसे पहले इस X suit को चेक कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि आपको ये बाला X suit हमारे BGMI और PUBG के अंदर देखने को मिलेगा या नहीं भाईों आप लोग देख सकते हैं आपको इस X suit का लोग बहुत जादा खतरनाक देखने को मिल जाता है आप लोग इसे label 1 पे देख सकते हैं आपको label 1 पे ये बाला X suit कुछ इस तरीके का देखने को मिले बाला है भाईों आप लोग देख सकते हैं आपको इसके label 1 के अंदर कितनी चीज़ें देखने को मिल रही हैं आपको इसके अंदर label 1 में एक से एक जबर्जर्ट इमोड देखने को मिल रही हैं भाईों मैं आप से सच कह रहा हूँ यह बाला exit तो एक नमबर का है आपको अब तक ऐसा एक्सूट कभी भी BGMI and PUBG के अंदर तो नहीं आया है भाईयों आप लोग इसका लुग देख सकते हैं आपको इसके अंदर लेबिल बन में ही बहुत सारी चीजे देखने को मिल जाती हैं और आप लोग देख सकते हैं आपको इसके लेबिल टू के अंदर दो एफेक्ट देखने को मिलने बाले हैं एक आपको जंप के टाइम देखने को मिलने बाला है और आपको एक बेंडेज लगाने के टाइम देखने को मिलने बाला है और भाईयों आप लोग देख सकते हैं आपको इस एक्सूट का लुक बहुत जादा खतरनाक देखने को मिल जाता है आप लोग इसके लेविल 5 पर ये देख सकते हैं आपको इसके लेविल 5 पर रनिंग वाला एफेक्ट देखने को मिल जाता है और आपको इसके level 5 पर एक ये बाला emote देखने को मिल जाता है भाईयों आप लोग इसके level 6 को भी देख सकते हैं आपको इसके level 6 पर ये बाला entry emote देखने को मिल जाता है भाईयों ये थोड़ा Chinese में है इसलिए मुझे थोड़ा समझ में कम आ रहा है लेकिन आप लोग देख सकते हैं आपको ये बाला emote level 6 पर कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा और भाईयों आप लोग देख सकते हैं इसका level 6 तो एक नंबर का है मतलब ऐसा emote तो आप लोगोंने कभी भी नहीं देखा होगा भाईयों आप लोग देख सकते हैं आपको इसका लेबिल 6 पर एंट्री मोड बहुत ज़ादा जब अर्जस देखने को मिल जाता है भाईयों मैं आपसे किलियर किये देता हूँ मतलब मैं आपको किलियर बता देता हूँ कि आपको ये बाला एकसूट BGM and PUBG के अंदर देखने को नहीं मिलने बाला है आपको ये बाला एकसूट Game for Peace मतलब PUBG Chinese version के अंदर देखने को मिलने बाला है क्योंकि भाईयों आपको ही पता होगा कि हमारे BGM and PUBG के अंदर कोई भी एकसूट आता है तो आपको इसके अंदर इतनी चीज़ें देखने को नहीं मिलती है आप लोग देख सकते हैं आपको इसके अंदर इतनी जादा चीज़ें मिल रही है मतलब running way effect जब आप लोग bandage या healthcare लगाएंगे उसमें आपको effect देखने को मिल जाएगा आपको jump के time effect देखने को मिल जाएगा मतलब आपको इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही है लेकिन भाईयों हमारे bjmi और pubg के अंदर जितने भी exit आये हैं उसके अंदर आपको मात्र entry mode देखने को मिलता है चाहें आप लोग label 2 पर देख लीजिए चाहें आपको level 5 पर आपको हमारे game के अंदर जितने भी exit देखने को मिलते हैं आपको इसके अंदर मात्र entry mode देखने को मिलता है और आपको इसके अंदर कोई ज़्यादा effect देखने को नहीं मिलते हैं भाईयों आपको ये बाला exit PUBG मतलब game for peace के अंदर देखने को मिलने बाला है आपको इसके अंदर एक upgradeable P90 की skin भी मिलने बाली है आप लोग इसका look भी देख सकते हैं मतलब भाईयों मैं आपसे सच कह रहा हूँ कि आपको game for peace के अंदर बहुत ज़ादा जबरजर्स आइटम देखने को मिलते हैं ऐसे आइटम हमारे game के अंदर PUBG और BGMI के अंदर तो बिल्कुल भी आने बाले नहीं है क्योंकि भाईयों game for peace एक Chinese version और हमारा BGMI and PUBG गिलोबल और Indian version है इसलिए आपको इसके अंदर ये बाले आइटम देखने को नहीं मिलेंगे और भाईयों हो सकता है कि कभी वविस्वें जब आपके बच्चे गेम खेलने लगें तब BGMI and PUBG के अंदर ये आइटम आ जाएं तो भाईयों मैं आपसे clear किये देता हूँ कि आपको उस time भी इतने सारी चीजे इतने सारे effect आपको अपने BGMI and PUBG के अंदर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि भाईयों आपको कभी भी BGMI and PUBG के अंदर इतना खतरनाक आइटम नहीं मिलने बाला है तो भाईयों यही थी अमारे new एकशूट की reality आपको यूटूब पर बहुत से बंदे वेब कूब बना रहे हैं कि आपको 3.2 के अपडेट में 3.3 के अपडेट में यह बाला एकशूट हमारे BGMI and PUBG के अंदर देखने को मिलने बाला है भाईयों मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपको यह बाला एकशूट BGMI and PUBG के अंदर बिलकुल भी देखने को नहीं मिलने बाला है क्योंकि यह बाला एकशूट Game for Peace के अंदर आने बाला है और भाईयों हमारे BGMI के अंदर new एकशूट 3.3 के अपडेट में आने बाला है क्योंकि 3.1 के अपडेट में हमारे गेम के अंदर एकशूट आ चुका है आपको तो पताई होगा कि हमारे गेम के अंदर एक अपडेट के बाद एकशूट आता है मतलब हमारे गेम के अंदर पिछली बार 2.9 के अपडेट में एकशूट आया था तो भाईो यही थी हमारी आज की वीडियो, मैंने इस वीडियो में आपके एकसूट से एलेटेट सारे डाउट किलियर कर दिये, अगर आपको हमारी ये वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजी और आप हमारे चैन कि अच सब्स्काष्व सकाने कर दो के अच्बूद कर दिये बारे भीडियो